ये साबुन की टिकिया जैसा आपको दिख रहा है ना, बहुत कमाल की चीज़ है आपके पाँव के लिए। विंटर्स आ चुके हैं दोस्तों, और विंटर में सबसे ज़्यादा लेडीज़ों को जो दिक्कत होती है ना वो फटी एड़ियों की होती है। भैया बिल्कुल भी अच्छे नहीं लगते पाँव और बहुत ज़्यादा फट जाते हैं, और फटने के साथ साथ उनमें काफ़ी ज़्यादा दर्द होता है, और जब बिस्तर पे हम जाते हैं ना तो बहुत खुरदरे से लगते हैं और बिल्कुल भी अच्छे नहीं लगते। तो आज की जो रेमेडी होने वाली है दोस्तों, आपकी फटी एड़ियों से लेकर होने वाली है। ये रेमेडी आपके स्किन को मॉइस्चराइज करेगी, नरिश करेगी, आपकी जो फटी एड़ियाँ हैं उसको दूर करेगी, उसकी ड्राइनेस को दूर करेगी और उसको मुलायम और सॉफ्ट बनाने में मदद करेगी। इजी रेमेडी है, इसे आप इजीली घर में बना सकते हैं। मार्केट में मिलने वाली क्रीम से ज़्यादा इफेक्टिव दोस्तों आपके लिए ये वाली क्रीम होने वाली है आपकी फटी एड़ियों के लिए। इफेक्टिव कारगर रेमेडी है दोस्तों। बहुत टाइम से ये रेमेडी यूज़ की जा रही है और मेरे घर में तो पता नहीं कितने सालों से यूज़ की जा रही है। हमारे घर में तो विंटर्स आते हैं, चाहे हमारे फटी एड़ियाँ हो ना हो, हम इस क्रीम को अपने पाँव में अप्लाई करते हैं। अब मैं तो काफ़ी टाइम से यूज़ कर रही हूँ क्योंकि भैया ये एक तो स्किन को मॉइस्चराइज रखती है, हमारी स्किन को ड्राई होने से रोकती है और आपकी स्किन को इतना सॉफ्ट बना देगी ना आपको आपको बिलीव नहीं करोगे आप। ट्राई ज़रूर करिएगा दोस्तों। तो देख लेते हैं कि इस क्रीम को बनाना कैसे है।
तो इसके लिए आपको ले लेनी है एक कैंडल, मीडियम साइज़ की कैंडल है ये, और आपको पता है इस टाइम पे तो दिवाली सीज़न है तो ये कैंडल तो आपको इजीली मिल जाएंगी। कैंडल लेनी है, इसको मैंने तीन पार्ट्स में या चार पार्ट्स में आप डिवाइड कर लीजिए। जो इसका अंदर का धागा होता है उसको आप निकाल लीजिए, वो कट करने पे तो निकला नहीं तो इसे हम बाद में निकाल लेंगे। तो ऐसे ही मैंने इसे चार पांच टुकड़े कर लिए हैं। अब मैंने यहाँ पे लिया है एक छोटा सा पैन, उस पैन में मैं इस मोमबत्ती को डाल दूँगी। मोमबत्ती डालने के बाद दोस्तों इसमें हम डालेंगे एक चम्मच के करीबन कोकोनट ऑयल। कोकोनट ऑयल आपकी स्किन को सॉफ्ट बनाने में बहुत ज़्यादा हेल्प करने वाला है, मोम आपकी स्किन को रिपेयर करेगा। और उसके बाद हम डालेंगे एक से दो चम्मच के करीबन सरसों का तेल। इस ऑयल को आपको गर्म करने रखना है इतनी देर कि जो हमने इसमें मोमबत्ती डाली है वो पूरी तरीके से मेल्ट ना हो जाए। तो इसको हम थोड़ा सा चलाते रहेंगे। फ्लेम आपको लो ही रखनी है, हाई फ्लेम रखेंगे तो ये जल जाएगा। तो लो फ्लेम पे आपको इसको हल्का हल्का स्टर करते रहना है और देखेंगे कि जो कैंडल है वो पूरी तरीके से मेल्ट ना हो जाए। तो कैंडल तो पूरी तरीके से मेल्ट हो चुकी है। जो ये रेसे हैं इसको हम सेपरेट कर लेंगे और गैस की फ्लेम को हम ऑफ़ कर लेंगे। ऑफ़ करने के बाद दोस्तों इसमें हमें ऐड करना है एलोवेरा जेल एक चम्मच के करीबन। आप यहाँ पे फ्रेश एलोवेरा जेल भी ले सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने एक से डेढ़ चम्मच के करीबन करा है। अब इसको आपको अच्छे से मिक्स करना है और तब तक आपको मिक्स करना है जब तक ये जमने ना लगे, या आप इसके नीचे कोई ठंडे पानी का बाउल रख लीजिए, then आप उसके बाद मिक्स करिए। इससे क्या होगा कि एलोवेरा जेल हमारा अलग नहीं होगा और मस्टर्ड ऑयल अलग नहीं होगा, नहीं तो ये एक तरफ पानी और एक तरफ जमा हुआ क्रीम हो जाएगा। इसलिए आपको मिक्स करना बहुत ज़रूरी है। तो इस तरीके से आप इसे चलाते रहिए।
तो ये अच्छे से जब मिक्स हो जाए तो उसके बाद आप इसे किसी कंटेनर में फिल कर लीजिए। तो मेरे पास ये इयररिंग्स का कंटेनर था, इसमें मैंने इसे डाल दिया है। तो देखिए क्रीम हमारी पूरी जम चुकी है अच्छे से। तो थोड़ा बहुत ही जमनी बाकी है, तो एक बार मैं दोबारा से इसे अच्छे से मिक्स कर लूँगी। और ये देखिए धीरे धीरे पूरी तरीके से क्रीम बनके बिल्कुल रेडी है। ये क्रीम आपकी फटी एड़ियों को रिपेयर करने में बहुत ज़्यादा हेल्प करने वाली है, उसे सॉफ्ट बनाने में हेल्प करेगी, उसको मॉइस्चराइज़ करने में हेल्प करेगी। तो ये हमारी क्रीम बनके बिल्कुल तैयार है दोस्तों। अब आपको इसको लगाना कैसा है दोस्तों, इसको आप रात के टाइम लगाएंगे तो काफ़ी अच्छे रिजल्ट ये आपको देने वाली है। तो सबसे पहले आप अपने पाँव को अच्छे से वॉश कर लीजिए, क्लीन कर लीजिए सोप से, जो भी आप यूज़ करती हैं सोप उससे वॉश कर लीजिए, गर्म पानी से वॉश कर लीजिए। उसके बाद आपको ये क्रीम लेनी है थोड़ी सी क्वांटिटी में, और क्रीम लेने के बाद आपको पूरे पाँव में से नीचे तलवे से लेकर और ऊपर की साइड आपको अच्छे से अप्लाई करना है। और जब आप इसे अप्लाई करोगे ना, आपको खुद रियलाइज़ होगा ये कितनी सॉफ्ट क्रीम है, आपके पाँव को इतनी सॉफ्ट और मुलायम बना देगी। तो आप देख सकते हैं मेरी एड़ियाँ बिल्कुल भी नहीं फटी है, क्योंकि मैं रेगुलरली इस क्रीम को यूज़ करती हूँ। तो ये देखिए इसे आप पूरी तरीके से नीचे की साइड ऊपर की साइड अच्छे से अप्लाई कर लीजिए। और जब आप इसे दोनों पाँव में अच्छे से अप्लाई कर लेंगी दोस्तों, उसके बाद आपको क्या करना है, आपको पहन लेने हैं सॉक्स। हाँ जी, आपको सॉक्स पहन लेना है और ओवरनाइट आपको सॉक्स पहन के ही रखना है। ओवरनाइट आप नहीं रख सकते तो मिनिमम आपको तीन से चार घंटे सॉक्स पहन के रखना है। फिर आप आधी रात को सॉक्स हटा दीजिएगा। इससे क्या होगा, इसको हीट मिलेगी और जो आपके एड़ी रिपेयर होगी और जो भी इसकी ड्राइनेस थी वो भी दूर हो जाएगी। तो इस तरीके से आपको डेली करना है कम से कम दोस्तों वन वीक तक, और आप देखेंगे वन वीक बाद आपकी जो फटी एड़ियाँ हैं वो बिल्कुल दूर हो जाएंगी।
तो I hope दोस्तों आज का ये वीडियो आपको मेरा जरूर पसंद आएगा। तो पसंद आएगा तो करना क्या है आपको मुझे कमेंट सेक्शन में ये जरूर बताइएगा कि वीडियो आपको कैसा लगा। तो अब मिलते हैं दोस्तों आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।